महिला हो या पुरुष, हर कोई घने और काले बालों की चाहत रखता है, लेकिन खराब खान-पान, लाइफस्टाइल और तनाव की वजह से अक्सर लोगों को झड़ते बालों का सामना करना पड़ता है। वैसे तो एक दिन में 50 से 100 बालों का झड़ना आम माना जाता है, लेकिन जब इससे अधिक बाल झड़ते हैं तो यह गंजेपन का कारण भी बन जाता है। जब किसी व्यक्ति के बाल अधिक झड़ते हैं तो वह गंजा हो जाता है, तो अक्सर उसे लगता है कि अब उसके बाल दोबारा नहीं उग सकते, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप चाहें तो कुछ घरेलू नुस्खों की मदद से आप अपने झड़े हुए बालों को फिर से घना और लंबा बना सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको एक ऐसे देसी नुस्खा बताने वाले हैं जिसे आजमा कर आप बालों को मोटा बना सकते हैं, साथ ही लंबा भी बना सकते हैं। अगर आपके भी बाल इस तरह से गंजे हो गए हैं तो ऐसे से ऐसा बाल करने के लिए आप अदरक का रस लगाएं। बालों पर अदरक का रस लगाने से बाल स्वस्थ बनते हैं, इससे हेयर फॉल की समस्याएं कम होती है। अदरक में जिंक और मैग्नीशियम होता है जो बालों को झड़ने से बचाते हैं। अदरक लगाने से बालों में होने वाली dandruff भी खत्म हो जाती है। अपने झड़े हुए बालों को दोबारा उगाने के लिए आप दो तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें पहला तरीका है कि आप बालों में अदरक का रस लगाएं। अदरक का रस निकालने के लिए अदरक को कद्दूकस कर ले, फिर इसे सूती कपड़े में लपेटकर निचोड़ें। फिर इस रस से बालों की जड़ों में मालिश करें। आप चाहे तो अदरक के रस लगाने के बाद बालों में ऑयलिंग भी कर सकते हैं। ऐसे आप रेगुलर करेंगी तो 3 से 4 महीने के अंदर आपके झड़ चुके बाल वापस आने शुरू हो जाएंगे। पतले बालों को मोटा करने के लिए आप दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं। आप बालों में सीरम बनाकर भी लगा सकते हैं जो बिल्कुल नेचुरल है और घर पे बना हुआ है। इसे बनाने के लिए आपको 2 चम्मच मेथी दाना, 2 चम्मच चावल और 10 से 12 करी पत्ता चाहिए होगा। इन सभी को 2 गिलास पानी में 10 मिनट तक उबालें, फिर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे छान कर अलग कर दें। फिर बालों की जड़ों में और लेंथ में इस पानी को लगाएं और करीब 1.5 घंटे तक लगा रहने दें। उसके बाद बालों को धो लें। इस रेमेडी को आप उसी दिन लग जिस दिन आप अपने बालों में अदरक लगाए हों उसी दिन लगाएं। उसके बाद बचे हुए सामग्री को मिक्सी में पीस कर पेस्ट बना लें और हेयर मास्क की तरह पूरे बालों में लगाकर 25 मिनट के लिए छोड़ दें। फिर हेयर वॉश कर लें। ऐसा आप हफ्ते में एक बार ज़रूर करें। इससे बालों की सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी और आपके बाल हेल्दी हो जाएंगे। अगर आप बालों को जल्दी घना लंबा करना चाहती हैं तो आप ये सभी रेमेडी एक ही दिन करें। सबसे पहले बालों में अदरक के रस से बालों की मालिश करें। कुछ देर बाद बालों में ऑयलिंग करें। उसके बाद ये Hair Growth serum लगाएं। फिर कुछ देर के बाद ये हेयर मास्क लगाएं। और अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप इन सभी रेमेडी को एक ही दिन आजमाएं तो आप एक एक दिन करके भी कर सकती हैं।
मेथी दाना न सिर्फ बालों को टूटने से रोकता है बल्कि उन्हें घना और चमकदार भी बनाते हैं। मेथी के बीज में मौजूद आयरन की मात्रा ब्लड सर्कुलेशन को सही करता है, नए बाल उगाने में मददगार होता है और बालों को अंदर से मजबूत बनाता है, साथ ही यह रूसी को भी दूर करता है। वहीं चावल में इनोसिटोन होता है जो एक कार्बोहाइड्रेट है। यह डैमेज्ड बालों की मरम्मत में मदद करता है, फिर बालों के विकास को प्रोत्साहित करता है। चावल के पानी का पीएच स्तर बालों के पीएच स्तर के समान होता है, जिससे बालों को झड़ने और टूटने से बचाने में मदद मिलती है। करी पत्ता बालों के लिए इसलिए फायदेमंद होते हैं क्योंकि इनमें बीटा कैरोटीन और प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। यह बालों के झड़ने और बालों को पतला होने से रोकने में सहायक होते हैं। बालों के विकास के लिए प्रोटीन भी आवश्यक है क्योंकि बाल प्रोटीन से बने होते हैं। करी पत्ते में अमीनो एसिड की मात्रा भी अधिक होती है जो बालों के फाइबर को मजबूत करती है। तो इस तरह से आप अपने झड़ चुके बालों को दोबारा से घना लंबा बना सकते हैं, वो भी घर पर ही बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के।